हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर से आपका स्वागत है आपके अपने YouTube channel YCP English Mantra में। दोस्तों, आज आपको इस वीडियो में सिखाने वाले हैं एक और advance structure. तो आइए देखते हैं वो advance structure क्या है। कभी-कभी हमें अपने डेली लाइफ में इस प्रकार के सेंटेंसेस बोलने होते हैं, जैसे मैं तुम्हारे पक्ष में हूँ, क्या तुम्हारा भाई स्कूल जाने के पक्ष में है, मैं उसके पक्ष में बोल रहा हूँ। तो जब कभी बोलने होते हैं आपको ऐसे सेंटेंसेस, तो वहाँ पर हम यूज करते हैं In favour of. इसका हिंदी मीनिंग है के पक्ष में, या फिर आप कह सकते हैं के तरफ होना। तो आइए इसका रूल देखते हैं। सबसे पहले सब्जेक्ट आएगा, इसके बाद लिखेंगे is am are was were according to subject, इसके बाद लिखेंगे In favour of, इसके बाद आएगा नाउन, प्रोनाउन या फिर जिरंड आएगा। फ्रेंड्स, जिरंड का मतलब होता है वर्ब का आईएनजी फॉर्म। तो आइए एग्जाम्पल के माध्यम से और अच्छे से समझ लेते हैं। वह यहाँ आने के पक्ष में है। He is in favour of coming here. He is in favour of coming here. मैं जो कर रही हूँ वह उसके पक्ष में नहीं है। She is not in favour of what I am doing. She is not in favour of what I am doing. क्या तुम मेरे निर्णय के पक्ष में हो? Are you in favour of my decision? Are you in favour of my decision? मैं तुम्हारे पक्ष में हूँ। I am in favour of you. I am in favour of you. वह मेरी तरफ से थी, यानी वह मेरे पक्ष में थी, तो इसका English हो जाएगा she was in favour of me. She was in favour of me. या फिर आप कह सकते हैं she was in my favour. She was in my favour. वह गाना गाने के पक्ष में है। He is in favour of singing a song. He is in favour of singing a song. क्या तुम्हारा भाई स्कूल जाने के पक्ष में है? Is your brother in favour of going to school? Is your brother in favour of going to school? मैं उसके पक्ष में बोल रहा हूँ। I am speaking in favour of her. I am speaking in favour of her. That's it friends, आज के वीडियो में बस इतना ही। तो आइए करते हैं आपसे क्वेश्चन। हमारा क्वेश्चन है आपसे, क्या वे लोग नाचने के पक्ष में हैं? तो फ्रेंड्स, इस सेंटेंस का ट्रांसलेशन क्या होगा आप सभी लोग कमेंट करके बताइए। और फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए, कमेंट करिए, क्योंकि आपका एक लाइक, एक शेयर, एक कमेंट हमें मोटिवेशन देता है नेक्स्ट वीडियो बनाने के लिए। Till then bye bye, take care, keep learning, keep practicing.